हेलो, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to My Dream Kitchen. दोस्तों, आज मैं आपके साथ Chicken Barra की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। वैसे तो हम लोग तरह तरह की Chicken रेसिपीज़ बनाते रहते हैं, लेकिन अगर आप थोड़ा डिफरेंट कुछ ट्राई करना चाहते हैं तो आज आप मेरी ये Chicken Barra की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। आइए इसको बनाना शुरू करते हैं। Chicken Barra बनाने के लिए मैंने साढ़े सात सौ ग्राम Chicken लिया है, जिसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और डीप गैशेस लगा दिए हैं। उसमें देखिए इस तरह के कुछ कट्स लगा दिए हैं गहरे गहरे। अब मैंने एक बड़ा मिक्सिंग बाउल लिया है जिसमें मैं चार टेबल स्पून दही लूँगी। ये मैंने चार हरी मिर्चों का पेस्ट लिया है। आप चार से ज़्यादा या कम कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप बढ़ा सकते हैं। एक टेबल स्पून मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। एक नींबू का रस लिया है मैंने। और ये कुछ सूखे मसाले हैं जिसमें एक टीस्पून नमक है, एक टीस्पून कसूरी मेथी है, एक टीस्पून चाट मसाला है, आधा टीस्पून गरम मसाला है और आधा टीस्पून काली मिर्च का पाउडर है। ये भी मैं इसी में डाल दूँगी। और इसके अलावा मैं इसमें एक टेबल स्पून मक्खन डालूँगी जो रूम टेम्परेचर का है। मैंने फ्रिज में से निकाल कर पहले ही बाहर रख दिया था ताकि इसमें अच्छी तरह से ये मिल जाए। और अब बस मैं इसको सब अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी सब चीज़ों को। और इस मिक्सचर को हमें अपने Chicken के ऊपर अच्छी तरह से लगाना है। सारा Chicken मैं इस मिक्सिंग बाउल में डाल दूँगी और बहुत अच्छी तरह से इसको मैं हाथ से इस मसाले के साथ मिक्स करूँगी। और हर बो हर Chicken के पीस पर हमें इस मसाले को अच्छी तरह से मसाज करना है ताकि जो कट्स लगे हैं उसमें अंदर तक ये मसाला अच्छी तरह चला जाए। और इस तरह मैरिनेट करके इसे हमें कम से कम एक घंटे के लिए, और अगर आपके पास टाइम है तो दो घंटे, चार घंटे या ओवरनाइट भी रख सकते हैं, लेकिन फ्रिज में इसको आप रखें। अब आइए हम इसको पकाने की तरफ चलते हैं। इसके लिए मैंने एक नॉन स्टिक कढ़ाई ली है और उसमें मैंने दो टेबल स्पून ऑयल डाला है और दो मीडियम साइज़ की प्याज रफली चॉप करके डाल दी हैं। हम क्योंकि Chicken Barra gravy वाला बना रहे हैं तो ये हम उसकी ग्रेवी की तैयारी कर रहे हैं। यहाँ पर गैस की फ्लेम धीमी रखनी है। यहाँ पे प्याज का कलर चेंज नहीं करना है, बस उसको सॉफ्ट करना है। उस, अब मैं इस प्याज में ये मैंने एक टेबल स्पून मगज़ लिए हैं और सात आठ काजू लिए हैं, इसको भी डाल दूँगी। अगर आपके पास मगज़ नहीं है तो आप काजू की क्वांटिटी थोड़ी बढ़ा दें, दस बारह काजू ले लें। और उसके अलावा मैंने ये सफ़ेद गोल मिर्च ली है, ये पेस्ट बनाते वक्त मैं इसी में डाल दूँगी। और ये देखिए प्याज हमारी अच्छी तरह से फ्राई हो गई है। अब मैं इस प्याज को निकाल लूँगी और इसको ठंडा करके इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लूँगी। इसमें मैं सफ़ेद गोल मिर्च भी डाल दूँगी। अगर आपके पास सफ़ेद मिर्च नहीं है तो कोई बात नहीं, आप काली मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए ये प्याज हमारी सॉफ्ट हो गई। बस अब मैं इसको मिक्सर में डालकर इसका पेस्ट बना लूँगी। अब इसी कढ़ाई में मैं इस सारे Chicken को ट्रांसफ़र कर दूँगी जो मैरिनेट हो चुका है।
और गैस की फ्लेम यहाँ पर मुझे तेज़ कर देनी है क्योंकि यहाँ पर Chicken को हमें अच्छी तरह से भूनना है। Chicken का कलर चेंज होने तक हमें गैस की फ्लेम को तेज़ रखना है। और ये देखिए चार पाँच मिनट के बाद हमारे Chicken का कलर चेंज हो गया है। और अब मैं यहाँ पर गैस की फ्लेम को धीमी करके इस पर ढक्कन लगा दूँगी और इसे गला लूँगी। इसको पूरी तरह कुक कर लेना है हमें। ढक्कन लगा दूँगी, इसमें Chicken अपना पानी रिलीज़ करेगा और उसी पानी में हमारा Chicken गल जाएगा। ये देखिए पंद्रह मिनट के बाद हमारा Chicken गल चुका है और इसमें अभी थोड़ा पानी बचा है तो गैस की फ्लेम तेज़ करके मैं इस पानी को सुखा दूँगी। इसको बिल्कुल हमें ड्राई कर लेना है। Chicken हमारा पूरी तरह गल चुका है और हमें इसको इतनी देर तक भूनना है कि इसका सारा पानी सूख जाए और इसका जो मसाला है वो सारे Chicken के पीसेस पर कोट हो जाए। ये देखिए कुछ इस तरह से इसका ऑयल अलग हो जाएगा और सारा मसाला इसके ऊपर कोट हो जाएगा सारे पीसेस पर। बहुत अच्छे सा ब्राउन कलर आ गया है हमारे Chicken पर और ये देखिए मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अब हमारा Chicken Barra तैयार है। अब हम इसको थोड़ा सा तंदूरी टच देने जा रहे हैं। तो एक ग्रिल नेट पर मैंने इस तरह से Chicken के पीसेस को अरेंज किया है और गैस की फ्लेम पर मैं इस तरह हाथ से नेट को पकड़कर आगे पीछे करूँगी ताकि बहुत अच्छा सा एक तंदूरी फ्लेवर हमारे Chicken के, Chicken में आ जाए। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से हमारा Chicken ग्रिल हो रहा है। यहाँ पर अगर आपको Chicken के पीसेस कुछ ड्राई लगते हैं तो आप ऑयल या मक्खन इस पर लगा सकते हैं, लेकिन मेरे Chicken में ऑलरेडी बटर पड़ा हुआ था इसलिए मैंने इसे इसी तरह से ग्रिल कर लिया है। और ये देखिए हमारा Chicken Barra तैयार है। लेकिन हम Chicken Barra gravy के साथ बनाने वाले हैं, तो आइए अब हम इसकी ग्रेवी तैयार करते हैं। ये देखिए प्याज, काजू और मगज़ का पेस्ट मैंने तैयार किया था गोल मिर्च डालकर, वो मैंने उसी पैन में डाल दिया है। दो टेबल स्पून ऑयल डाला था, थोड़ी सी क्लिप मिस हो गई है। और बस अब मैं इसको यहाँ पर अच्छी तरह भून लूँगी। ये देखिए हमारी ग्रेवी रिड्यूस हो गई है, काफ़ी भुन गई है। इसको हमको छोड़ना नहीं है, चलाते रहना है, क्योंकि हमारी ग्रेवी में काजू पड़े हैं और जिस ग्रेवी में काजू होते हैं वो बहुत जल्दी तले में जलने लगती है, तो इसको बराबर चलाते रहना है। अब मैंने इसमें चार table spoon milk cream add कर दी है। आप कुकिंग क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसको डालकर भी इसको एक बार फिर से अच्छी तरह से चलाना है और इसको भूनना है। ये देखिए मसाला हमारा भुन रहा है, ग्रेवी हमारी तैयार हो रही है। और ये देखिए मसाला हमारा अच्छी तरह भुन गया है, उसका ऑयल सरफेस पर आना शुरू हो गया है। अब हम इसमें अपना ग्रिल किया हुआ Chicken मिला देंगे।
यहाँ पर गैस की फ्लेम मीडियम टू लो कर देंगे और इसको हल्के हाथ से हम मिलाएंगे ग्रेवी के साथ, क्योंकि हमारा Chicken पूरी तरह गला हुआ है तो वो टूट सकता है। तो बहुत हल्के हाथ से हम इसको अच्छी तरह मिला देंगे। बहुत अच्छी तंदूरी खुशबू, कुछ नटी फ्लेवर, बहुत क्रीमी टेक्सचर के साथ हमारी ग्रेवी तैयार हो रही है। और ये देखिए यहाँ पर मसाला हमारा काफ़ी सूख गया था तो मैंने इसमें आधा कप पानी डाला है। यहाँ पर मैंने गर्म पानी डाला है। याद रखिए कभी भी ग्रेवी की कंसिस्टेंसी सही करते वक्त जब भी आप पानी का इस्तेमाल करें तो बॉयल्ड वाटर यूज़ करें, ठंडा पानी ना डालें। और ये देखिए हमारी ग्रेवी की कंसिस्टेंसी बिल्कुल सही हो गई है। Chicken Barra की ग्रेवी पतली नहीं होती है, गाढ़ी गाढ़ी होती है। तो ये देखिए एक थिक सी ग्रेवी तैयार हो गई है। और थोड़ा सा नमक मुझे कम लगा था, मैंने इस स्टेज पर नमक चेक किया था तो वो भी मैंने डाल दिया है। और बस अब मैं इसको दो मिनट के लिए धीमी आंच पर ढक्कन लगाकर छोड़ूंगी ताकि Chicken के ग्रेवी के सारे फ्लेवर एक दूसरे के साथ खूब अच्छी तरह मिल जाएं। और ये देखिए मैंने दो मिनट के लिए इसको ढक्कन लगाकर छोड़ा है। और ये देखिए दो मिनट के बाद हमारी ग्रेवी बिल्कुल तैयार हो गई है। Chicken Barra कितना मज़ेदार, सारा उसका ऑयल सरफेस पर आ चुका है। ये देखिए, और देखने में ही बहुत बढ़िया लग रहा है हमारा Chicken Barra. और अब मैंने इसमें एक टेबल स्पून बटर डाला है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें। इसको डालने से बहुत अच्छी खुशबू आती है। और बस अब मैंने गैस की फ्लेम बंद कर दी और मैं इसे डिश आउट करूँगी। और ये देखिए हमारा Chicken Barra विद ग्रेवी बनकर तैयार है। आप इसको रोटी, नान, चपाती, किसी चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।